तुम्हेश्टा बच्चों स्वागत है आप सभी का आपके आउनलाइन संसान परिक्षा प्रस में कैसे हैं सभी और कैसी चलने आप सभी के तैयारी अभी देखा जाये तो हॉस्टल वार्डन का एक बहुत बढ़िया वेकंसी आई हुई है यह अमारे इस लगातार वेकंसी प आ गया है तो इससे समद्दित बहुत सारे बच्चे लगातार आप देख भी रहोंगे कमेंट करते हुए जा रहे हैं कॉल पर कॉल आ रही है और अब सबसे बड़ी बात है कि उनका एक ही कोशन है कि सर हॉस्टल वार्डन की तैयारी कैसे करे और हॉस्टल वार्डन में सबस सबसे ज्यादा जो आपके प्रश्ण है मुझे पता है इन ही से हैं वो आप लगातार कॉल करके पूछ रहे हैं अप लगातार यहां पर मैसेस दे रहे हैं उन सब को सॉलूशन यहां पर मैं लेके आया हूँ अगर आप चल पर नहीं हो चल को सब्स्क्राइब और लिजेगा EMRS की किसी भी वेकेंसी के लिए एक मात्र जो कंप्लीट सॉलूशन संस्ता परिक्षा प्लस है सब कुछ आपको बहुत बेतीन तरीके से दे रही है तो सब कुछ बताओंगा इस वीडियो में थमनेल आपने देख लिए होगा एक बहुत अच्छी रणनी कि हमें कैसे तायार करना है किसका वार्डन का यह मारें कि होस्टल वार्डन का सबसे बड़े प्रश्ण आपका क्या उन है इनकी जौब प्रफाइल कि मैं अलग से वीडियो बना दूंगा और वो वीडियो भी इसी डिस्रिप्षन में आपकी लग दी जाएगी अभी आप इतना समझे कि एक ट सब्सक्राइब करना नहीं कि नहीं ता इस लेवल पर आपका लिके जाएंगे और यह जो तीन पर आप स्वार्डाइब करने वाले हैं क्या कोचिंग होनी चाहिए सफ सट्री कर सकते हैं किताब भी कौन सी हो नहीं है, कहां से मिलेंगी, कौन से publication की, PDF को इतनी helpful होंगे, safe score क्या रहेगा, और test हमें कब करना है, कैसे करना है, कहां से करना है, सब कुछ आपको इस video में मिलने वाला है, तो अगर आप channel पर नए हो, subscribe, और शे कर ले channel, यह जो course है, उसके बारे में, हलाकि मैं इसके बारे में अभी जिक्र नहीं करूँगा, अभी मेरा focus जो है, वो आपके कैसे तैयारी करें, एक जो start आपको चाहिए होता है, एक जो शुरुआप चाहिए होता है, कि जो confidence की भाई हम जहां से जुड़ रहे हैं, हम जो अपनी तैयारी कर रहे हैं, क्या हम इसके लिए eligible है की नहीं है, उसके लिए हम अपनी तैयारी कर पाएंगे की नहीं कर पाएंगे, सबसे बड़ी बात यह है, eligibility में कोई भी graduation हो, कोई भी graduation हो, simple graduation, कोई minimum percentage नहीं है, कितना भी percentage हो, अगर आप third division भी pass हो, तो आप इसके form भर सकते हो, के वर आपको exam बीट करना है, single stage exam है, कोई interview नहीं है, सबसे अच्छी बात यह है, और एक सबसे अच्छी बात और है, कि इसमें महिलाओं का अलग, और पुरुसों का अलग है, मतलब दोनों के अलग-अलग पद हैं, लगभभ बराबर हैं, 600-700 के बीच में पद हैं, 670 पर लगभभ कम नहीं होते हैं, बहुत बहितरीन पद हैं, अब सबसे बड़ी बात हैं, कि इसका आपने पैटर्न देख लिया होगा, तो ठीक, नहीं देखा होगा, तो भी ठीक, मैं आपको सब कुस डिटेल में बता दे रहा हूँ, सबसे पहले तो धाई घंटे का पेपर है, तो इस पेपर में आपको सिंगल स्टेज पेपर है, आपको दो पेपर नहीं देना है, एक दिन में जाना है, धाई घंटे बैटना है, पेपर देखे आ जाना है, और धाई घं सबक्राण सब्सक्राइब सबकर इस्थिती समान है कहने का मतलब यहो गया कि इसमें कुछ पार्ट कुछ पार्ट ऐसे हैं जिसमें अभी देखा जैसे नॉलेज और पॉक्स ओ ये बहु गया अब ये पार्ट बिल्कुल नया है मतलब आप कहीं भी जाओगे ना तो इसकी कोई किताब है पहली बात ना ही इसका कोई कोस है ना ही इसका कोई अभी तक सलेबस का जो सलेबस भी बताया है वो इन्होंने भी बताया और सबसाद बच्चे से घबराया भी हुए लेकिन जब ये नया है तो सब की लिए नया है तो ना कोई पहले की तैयारी, ना कोई बात की तैयारी, जो आज से तैयारी करना सुरू करता है, जिसके पास resources सबसे best होते हैं, जिसके पास content सबसे best होता है, जो सरवाधिक सबसे अच्छे मारक दर्शन में guidance में होता है, वो selection लेता है, और इसके 30 question, 30 number क्योंगे, ये बहुत ब अगर देखा जाए, तो 30, 20, 50 और 10, 60, 60 number तो आपके ऐसे हैं, जो बिलकुल नए है, चलो computer की कुछ तॉपिक पर भी लोग पढ़े होते हैं, बट ये दो पार्ट बिलकुल ही क्या है, नया दिया हुआ है, अब आते हैं कहां पे, language वाले पे, और दूसरा reasoning और general awareness, अब इसका general awareness भी बाकी general awareness जैसा नहीं है, इसके general awareness में education से समध्धी चीज़े हैं, जो नया, नया आपका syllabus बनाती हैं, नया आपका course बनाती हैं, और इस हिसाब से ये 10 जो 10 अंग हैं, ये भी आपके लिए बहुत अच्छे हैं, जो एकदम नए हैं, सबकी situation सेम जैसी है, मतलब 120 में से आ ये भी आपका 10 नंबर extra ही है, तो कहने का मतलब 120 में से, 120 में से 80 प्लस question नए question है, जिसका कोई competition नहीं है, वही अच्छा करेगा, वही selection लेगा, जो in between पढ़ेगा, जैसे बहुत साथे बच्ची पूंसरे तिक इस अब paper कब होगा, तो paper इसका आपका October, November में प्रस्तावित है मतलब आपका August तक form चलेगा, 18 August, उसके बाद आपको 3 महीना मिलेंगे, लगभग, August से पूरा September, September से October, October से November, तो आपको 80 से 90 दिन वो मिलेंगे paper की last date से, मतलब आप मानके चलो कि November में भी अगर paper होता है, तो आपके पास July, August, September, October, 4 महीने 120 दिन पढ़ने के लिए बहुत अच आप ऐसे दूद पीते बच्चे नहीं हो, graduate हो सभी लोग और graduation level पर ही जॉब है, जो अभी तक आज तक hostel वार्डन का कोई syllabus ही नहीं आया, hostel वार्डन में administrative aptitude, यह अगर आप देखोगे civil services में क्या ethics integrity वाले पार्ट में होता है, लेकिन वो civil services के लिए होता है, hostel वार्डन के लि कोई भी ऐसी संस्था नहीं है, जो इससे पहले चलाए हो, अरे जब यह पहली बार exam ही हो रहा है मेरे भाई, इससे पहले exam ही नहीं हुआ, तो फिर कैसे इससे पहले resources मिलेंगे, तो जो publications होती है, जो अन्य संस्था होती है, वो करती क्या है, अचानक से पुराना जो भी material है, पता लागा, civil services का material पर कबर चेंज किये, ये लो, hostel वार्डन, और आप भी क्या करते हो, जैसे आता है, आप book store पर भगते हो, कोई publication आया, चलो भाई या, ले लो किताब में, जब घर आते हो, पढ़ते हो, एक दो महीना पढ़ते हो, समझ में आता है, कि यह तो हमारा पूरा पूछा ही नहीं जाना है, बास समझ मेरी, ऐसे ही आपका boxo, boxo कुछ आपके teaching exam मगरा में कई बार पूछते हैं, लेकिन एक दो question rarely पूछा जाता है, इसमें आपके 10 question का वीटिस केवल boxo से है, ये चाइल्ड की sexual offenses पर कुछ जो नियम होते हैं, कुछ जो rules है, regulations है, ये सम्वि इस गंटा वहाँ पे रहते हैं, तो उनी बच्चों पे controlled teacher से कहीं जाता है, इसकूल में तो बच्चे पढ़ने जाते हैं, 7-8 गंटे के ले जाते हैं, लेकिन वार्डन में वो 7-8 गंटे के बाद से पूरा बाकी जो 14 गंटा बसता है, वो वार्डन के जिम्मेदारी होते है अब बच्चा तोड़फोड कर रहा है, बच्चा लड़ाई पीट कर रहा है, बच्चा इंडिसिप्लिन कर रहा है, तो उसके लिए आपके पास aptitude और उनके नियम कानूम तो आपको पता होना चाहिए न, वरना आप क्या करोगे, आपको वहाँ पे कोई बच्चा ही बेकु इसमें केंप्यूटर के पार्ट हैं और चौथा जनरल अवर्जिव में एड्यूकेशन से संबन दें, तो यह सब कुछ में आपको बताने वाला हूं, तो आपकी जो तैयारी होनी चाहिए, इसलिए मैं आपको दो पार्टों में इसे डिवाइट कर रहा हूं, दो पार्टो जो है जनरल अवर्णेस के एड्यूकेशन फिर्ड का, यह भी अलग पार्ट है, अलग पार्ट है इस बात को समझेगा, और जो चौथा आपका है, वो आपका ICT है, और पांचवाँ आपका रिजनल लेंग्वेज, इस पे आपको सबसे ज़्यादा फोकस करना है, इस पे मै आपका बच रहा है रिजनिंग, इसके बाद रिजनिंग बच रहा है, इसके बाद आपका हिंदी बच रहा है, और इसके बाद आपका क्या बच रहा है, इंग्लिस बच रहा है, यह आपके तीन पार्ट बच रहे हैं, जो हर बच्चा पहले से भी पढ़ा होता है, आप भी पहले से कहीं न कहीं पढ़े होगे चाहे तैयारी कर रहे होगे तो नोड़ आपको पहले से ही इतना वेटिस लेके चलना है कि हम इसमें अच्छा परफर्म करेंगे फ्रेशर भी हो तो घबराने वाली बात नहीं है जैसा रिजनिंग 20 कोशन है अब 20 कोशन आपके पास समय चा ज्यादा इवेर हो सकता है एक गंटा क्योंकि डेड़ गंटे में बाकी आप कोशन कर ले जाओगे एक गंटे में 20 कोशन लेजनिंग अगर आप थोड़ा भी दिमाग चलता है आपके बब कॉंसेप्ट जानते हो तो आपके 20 में 20 सही हो जाएंगे मतलब ये कि पहली बात त इसका टार्गेट लेके चलना है यह बात क्यों मैं बोल लो क्योंकि भले ही इसमें ठिक था पत है 700 पत कम नहीं होते हैं महिलाओ का लग पूरसों का लग है लेकिन जब यह किस पर हम बात करते हैं और इंडिया लेवल पर बात करते हैं तो कभी भी ऐसा नहीं देखा गया है तमाम चीज़ों पर लेकिन जो एक एवरिज केलकुलेशन अगर मतलब की एनलिसिस किया जाए तो कोई भी सेंटर लेवल का ऐसा एकजाम कट ओफ कभी भी 75 से 80% कम नहीं जाता इससे जादा ही जाता है मतलब अगर आपका 120 कोश्चन है 120 नंबर है इसका अगर मैं 80% निकाल हो तो आपका 96 कोश्चन होता है और 50% निकाल लो तो आपका कितना होता है 90 कोश्चन होता है मतलब आपका टार्गność मब्र से 95 कोश्चन वह भी करेख्ट करने हैं क्योंकि आपका negative marking है, चार question गलत करोगे, तो एक question आपका काट लिया जाएगा, 0.25 की negative marking भी है, तो हमें इस target को achieve करना है, अब आपने एक target बना लिया, यह आपका एक cut off हो गया, अब इस target तर पहुंचना कैसे, इस target में आप कैसे पहुंच सकते हो, तो जैसे reasoning हुआ, जैसे reasoning हुआ, यह अगर आप जितना, इतना मैं बोलना हूँ, कि जितना आपको class में पढ़ाया जा रहा है, जो आपको practice set दिये जाएंगे, जो आपके quiz कराया जाएंगे, कि वहलाब को उतना करना है, इसके अलाबा कुछ नहीं देखना है, कुछ भी नहीं देखना है, अगर आप इतना कर लोगे, तो यकीन मानो, 20 में 20 reasoning में बच्चे उठाते हैं, और आप भी उठाओगे, तो जहां से scoring subject है, उसमें हमें full में full लेके आना है, कहीं human error हो गया, एक दो number चला जाता है, तो कोई भाप दी घवराना नहीं है, हम मान के चलेंगे, कि 20 में 20 हमें इसमें good attempt करके आना ही आना है, इसके बाद आपका आता है दूसरा हिंदी, जो हिंदी भासी छेत्र के बच्चे हैं, 10 question हैगा, 10 में 8 plus तो बहुत आराम से doable होता है, और अभी इस syllabus भी मैं आपको दिखाऊंगा, तो हिंदी में क्या बोला है, comprehension, grammar और vocab, हिंदी और इंग्लिस पढ़ने का भी मैं तरीका अगले पास्टर में बताता हूँ, बस आप पहले इसे समझो, और ऐसे इंग्लिस भासी जो छेत्र हैं, वो भी 8 plus, अब ऐसा हो सकता है, इंग्लिस भासी छेत्र वाले बच्चे, मतलब कि जो इंग्लिस मीडियम के बच्चे, उनका हिंदी में एक दो नंबर कम हो जाए, तो आप यहाँ पे उठा लो, और हिंदी वाले को इंग्लिस पे कम हो जाए, तो आप उठा लो, ओवराल दोनों मिला के 15, दोनों मिला के 15 डूएबल हैं, यह आपका स्कोरिंग सब्जेक्ट है, तीसरा जो आपका स्कोरिंग सब्जेक्ट है, वो है आपका ICT, जो कम्प्यूटर वाला पार्ट है, इसमें भी मैं इतना बोलूँगा, कि जितना आपको केवल पढ़ाया जारा है, आप बस उतना बोलूँ, जो नोट्स आपको दिया जारा है, वही पढ़ो, बार-बार नोट्स पढ़ो, मल्टिपल टाइम्स पढ़ो, स्कोरिंग है, चौथा आपका आता है रिजनल पार्ट, जो रिजनल लेंग्वेज है, अब रिजनल लेंग्वेज में बहुत सारे बच्चे क्या सोच रहे है, बहुत सारे बच्चे सोच रहे हैं, कि मैं अपने अपने रिजन का ले लूँ, नेपाली लेलू, मैं बंगाली लेलू या कोई लेलू, एक बात समझना, कि अगर आप रिजनल लेंग्वेज हिंदी या इंग्लिज के अलामा चूश करते हो, तो आपको उस लेंग्वेज में एक्स्टा एफर्ट करना पड़ेगा, एक बात आपको समझनी चाहिए, कि यहां पड़ना पड़ेगा, वो लेंग्वेज भी पड़ना पड़ेगा, दूसरी बात जो रिजनल लेंग्वेज है, इसका लेबल थोड़ा बढ़ेगा, इनने 12th के लेबल पे बोला है, और जब कोई चीज 12th के लेबल तक कीते दी जाती है, इसका मतलब उसका इस्तर बढ़ ज इंग्लिस में ही चूज करो, इन केस कोई ऐसा बच्चा जिसके हिंदी और इंग्लिस दोनों बहुत वीक है और रिजनल में वो अच्छा है, तब आप अपना रिजनल लेंग्वेज पूट करो, जैसे बहुत सारे बच्चे जैसे क्या होते हैं, आंदरपदेश्य होते हैं, पहुत सारे बच्चे केरल से होते हैं, तब यैसा हो गया कि असम से हो गया, या मड़ी पूल से हो गया, या फिर कस्मीर से हो गया, तो ऐसे बच्चे जिनकी रिजनल लेंग्वेज पर पकड़ ज़्यादा अच्छी है, हिंदी और इंग्लिस के comparison में, वो बच्चे की वर र विलॉंग कर रहे हो या फिर आप किधर हर्याना से विलॉंग कर रहो पंजाब से विलॉंग कर रहो तो मेरा सुछाओ रहेगा कि आप हिंदी इंग्लिस से चूच करो क्योंकि आप हिंदी इंग्लिस अक्सर क्या करते रहे तो पढ़ते रहे तो वहां पर आपका स्कोर बूस् सोरी डशी का है तो 8 प्लस स्कोर करेगा यानि कि यह उसका अपना पार्ट होगा और यहां पर सबसे ज्यादा नहीं इन लेंग्वेश से भी इसमें ज्यादा होगा कहने का मतलब है कि अगर मैं इन तीनों में से 22 से 25 नंबर अगर मैं लेके चलूं 22 से 25 कोशन तो वो गलत नही है यानि 20, 15, 35, 35 और अगर 25 लेका चला जाए तो 60 कोशन मतलब 50% 50% नंबर आपका 60 out of 120 आपकी किवल इन सब्जेक्ट से आ सकते हैं अब इनकी resources क्या होने चाहिए मैं वो भी एक बार दिखा देता हूं resources क्या है मैं सब कुछ बताऊंगा resources एक बार मैं दिखा देता हूं जो books है उनको आप देखो परिक्षप्रस एकदम dedicated किताब है इसके लिए निकाल नही है dedicated किताब है मतलब अब आप administrative attitude का देखोगे अभी इसका आप topic देखने जाओगे ना कहीं topic नहीं यह एकदम नया है और इसमें है क्या administrative attitude में मैं आपको यह भी बता देता हूं कि जैसे आप hostel garden बन गए hostel garden बन गए तो आपके पास क्या ऐसा होना चाहिए आपके पास ऐसी क्या knowledge होनी चाहिए जो आपके पास अपके mental ability क्या होनी चाहिए आपके अब रिची क्या होनी चाहिए वो आपसे यहाँ पर पूछेगा जैसे for example कि hostel में किसी room का कोई बच्चा उपर से third floor sir dust me नीचे फेक अब आप उस पे क्या action लोगे आपके अब रिची उस बच्चे को बुलाओगे उस पर तुरंथी एकड़ी सजा दे दोगे या फिर उसके गर्जीन से बोलोगे या फिर उस एक बास समझाओगे तो ज्यादा बहतर होता है कि बच्चे को समझाना इस हिसाब से अब रिची सारी concepts होते हैं उनको आपको ऐसे question पूंचा जाता है सब्सक्रों मैस है मैस में खाना बना किसी दिन का खाना क्या होगे आप किसी दिन के खाने में कौकर निकलाया या कीरा निकलाया खाने में पड़ गए तो आप पूरा खाना फिकुआ दोगे या फिर आप वार्डन को वा Suppose करो कि light नहीं आ रही है 24 घंटे की बिजली supply कट गई है ऐसे में आप किस से संपर करो कि यह सारी जो questions होते है administrative aptitude होते हैं और यह के किताबों में नहीं है यह आपको जब पढ़ाया जाएगा बहुत विदवत तरीके से तब आप इसके question को करपाऊगे No doubt इसमें अगर मैं यह बोलू कि आप 30 में 30 कर पाऊ तो साय थोड़ा मुस्किल है उसका कारण भी है 30 कोशन का है 30 में 30 में अभी यह पता ही नहीं है किसका syllabus क्या है अगर मैं इसके syllabus की एक बार चल्चा करूँ एक बार इसके syllabus की चल्चा करूँ तो admist aptitude में क्या है handling of large number of students ज ensuring segregation of male and female students अगर male और female है उनके आपको जो बहुत सारे college schools होते हैं उनमें आप कैसे deal करोगे ensuring cleanliness of hostel और प्रिमाइस जो है उसे आप clean में क्या उपका role होना चाहिए और record management of children जो children का record है उसको आप कैसे manage करोगी इन topics से आपके question यहां पर बनेंगे तो यह no doubt आपको इस किताब में बहुत बेहतरीन तरीके से एक ही point दिया गया है मैं आपको भी demo भी रिका दूँगा पहली बात तो मैं बहुत जन्विन बोलने वाला हो मैं अनरगल बाते करूँगा ने आप उसे बोलो कि सरी मुझे किता नोट्स बनाऊंगा ना मेरी टीम बैठके दस बारा लूग बैठके इस पर क्या-क्या हो सकते हैं कहां काप से प्रश्ण बन सकते उस पर विचार तो करेंगे तो मैं अगर आपको इसको दे पाऊंगा तो डेली बिस्स पर एक दो पेस दे पाऊंगा जो हमारी टीम हैगी इसमें सब दे दीगा और वह पूरा कोशन एक वह एक बी आशा को उगा जो आप यहां पर आप दूर पी बच्चे नहीं हो कि आपको नहीं समझ में आ रहा है कि क्या सही आपके लिए क्या गलत है और अगर मेरी बातें गलत लगे तो आप जाओ बिल्कुल बे हिजद जाके खरीदो, क्योंकि पढ़ना तो आपको पढ़ेगा, फॉर्म भाद दियो, 15 रुपे खर्च कर दियो, पढ़ोगे तो कहीं से आई है, तो दो, तीन हजार, चारा जार की किताबे और खर्च कर लो, पांच-छेजर को मिला के बरबात कर लो, उसके बाद आप जाओ, फिर आप बाद में यही करना कि यार, पूरा सब कुछ बेकार हो गया, उससे अच्छा है, कि अगर टीम इतना मेहनत कर लिए, तो एक बार आपको टीम पर ट्रस्ट थोड़ा सा करना चाहिए, इसके अलावा, जो बाकी किताबे हैं, जैसे यहाँ पर लेंग्विजिस, तीनों लेंग्विजिस, आप इसमें मैं रिजनल लेंग्विजिस नहीं कुदूँगा, आपको कियो लेंग्विजिस में हिंदी और इंग्लिशी आपका कवर कराया जाएगा, आईसेटी हो गया, आपको कंप्यूटर का पार्ट हो गया, रिजनिंग अबिलिटी हो गया, या फिर आपकी पॉक्सो, पॉक्सो से सम्बंदिद आपके अलग हो गया, और रही बात जनल अवेर्नेस इस किताब में आपको क्या मिलने वाला है, पूरा नमीनतम पार्टिकरम पार लेटिस्ट पैटर्न पे है, जो बिगत वर्सों के प्रश्ण पता, अब यह हमारस तो कराया नहीं है, लेकिन अगर कोई ऐसा एक्जाम जहां से कोशन से मिलके बन सकते हैं, तो उससे जन्रल अवेर्नेस की कोशन अपकी कराये जाएंगे, जैसे के विए से अगरा में ऐसे कोशन पूछे गए हैं, सरगर्वित यों कोड़दता पूर्ट बहुत ही क्वालिटेटिव है, और पूर्टा संसोधी ते मतलब इसमें एररलेस किताबे आपको ये मिलने वाले हैं, अब जन्रल अवेर्नेस में एक जो पार्ट दे दिया कि एजूकेशन की फिल्ड से, अगर आप से यहां पर थोड़ा सा देख लो, से जन्रल अवेर्नेस का थोड़ा सा देखो, आर्टिकल 23, आर्टिकल 27, ये सब किसके बारे में कह रहा है, ये सब आपके चायड के एजुकेशन के बारे में कह रहा है, तो वहां से कोशन बन सकते हैं, आप हिस्ट्री में चले जओ, तो मौडन इंडिया में आप जाओगे, तो वहां पर बहुत सारे ऐसे, जब आप देखोगे कि European countries आई, तो वो उनका में काम उद्देश क्या था, बिजनस करना था, लेकिन एक उनका उद्देश है था अपने धर्म को फैलाना भी, उस धर्म को फैलाने के लिए सिख्षा का एक क्या के वो एक हेल्प लिए, उस सिख्षा के हेल्प लेने के लिए उन्होंने क्या क्या बहुत सारे रूल्स लाए, 1813 का चार्टर एक्ट भी यही करता है, जब European Elizabeth के हाथ में गया, उन्होंने जो कहा एक लाग रुपए खल्च करना है, तो वो सारी ही चीजें, या फिर जो ऐसे समाज हैं, जो भारत के सिख्षा, या पाश्च सिख्षा, या पाश्चा सिख्षा, जो भी होते हैं, जो Western Education था, सब पर जो focus हैं, उनके जो बिवाद थे, उनसे प्रशना आपके हिस्टी से रिलेट पूछेंगे, या किसी famous person का राजा रा, मोहन राय का का यह उगदान रा, या किसी ने कोई पत्रिका चलाई, तो वो कौन थे, इस हिसाफ़ से आपके general awareness के question हिस्टी से पूछे जाएंगे, इंपॉर्टेंट युनिवर्सिटीज हैं, उनके बारे में आपसे question पूछेगा, जेग्रॉफी फिल्ड में पूछेगा, इसके बाद famous person, जन्दल नौलेज में कौन प्रथम है, कौन राश्ट है, भारत का सबसे पहला ब्यक्ति जो पढ़ा लिखा रा, बारत का पहला जो engineer बना, ऐसे type में question आपसे पूछेगा, education field के emphasize को लेके हुए, ऐसे ही आपसे famous जो places पूछेगा, famous आपसे जो award पूछेगा, सिक्षा के छेते में कौन सा award दिया जाता है, कौन सा पुरसकार की धन्रासी सबसे जादा है, किस साहित में कौन सा दिया जाता है, literature में कौन सा दिया जाता है, technology के field में कौन सा दिया जाता है, तो यहां से आपके क्या हो जाएंगे, तो यह एक special collection आपको यहां पे दिया जा रहा है, मैं आपको demo notes भी दिखा रहा हूँ, थोड़ा से wait करिएगा, reasoning में simple से topic है, बाट की reasoning से अलग है, क्योंकि आपके verbal ability ज़्यादा पूछेगा, जैसे statement based question, इसमें आपका inferences वाले question हो गया, conclusion वाले question हो गया, आपके strong argument, weak argument की question हो गया, इनसे question आपको ज़्यादा मिलेंगे, लेकिन कुछ cold topic भी है, जैसे blood relation हो गया, उसके बाद computer में, computer में बस इतना बोल रहा हूं, कि परिक्षा plus में, आसे सरके से अच्छा, खुद computer science से mtech है, अभी तक जितने भी बैचित चले है, computer is special, number एक record रहा है, कि एक भी प्रशन ऐसा नहीं रहा है, जो आसे सरके पढ़ाया से बाहर आया है, अच्छा किया, दस टॉपिक दे दिया, provision of child marriage 2006 का, protection of child from sexual offices 2012 का एक्ट है, उसके बाद 2020 में जो आया इसमें, child labor पे, immoral traffic पे, right of children for free compulsory, commission for protection of child life 2005 का एक, child policy क्या है, national charter of India क्या आया कव आया, child mortality जो मृत्तदर है, उसके बारे में पूचेगा, gender का ratio कितना है, child gender ratio कितना है, किस राजी में सबसे ज़्यादा है, किस राजी में सबसे कम है, जो mortality rate है, इसका factor क्या है, क्यूं माताय महती है, क्यूं बच्चों में होता है, nutrition की कमी रह जाती है, इन तमाम चीजों से संबंदित question, आपका POXO app में पूचा जाएगा, तो यह आपके 10 topic हैं, प्रतेक topic से 1 question आने के संब्भावना है, ऐसे अगर आप इस वाले part में बात करोगे, job का administrative attitude, इसमें आपके 6 part है, 1, 2, 3, 4, 5, 6 part है, इस 6 part में अगर देखा जाए, तो प्रतेक से 5-5 question आने के संब्भावना आपके है, तो इसी basis पे आपके पूरे notes त्यार किये जारे हैं, इसी basis पे आपके सारी classes त्यार किये जारे हैं, इसी basis पे आपके question जो test होंगे, वो भी आपके त्यार किये जारे हैं, और सब कुछ बहुत बहतर तरीकेसे आपको पूरी के पूरалась में कराया जाए का। पूरी के पूरी कॉरस में कराया जाएगा. अब जो पांच बाग की बचेगा उसमें grammar का रोल कम हो जाएगा अगर इन्होंने पांच comprehension दे दिया तो इस पांच में vocab ही पूछे जाएंगे सब्दावली ही पूछे जाएंगे vocab मतलब आप से synonyms, antonyms, idiom phrases, one word substitutions, spelling error ये questions आपके ज्यादा पूछे जाएंगे और यही सब लिखा भी है आप देखो vocabulary में antonyms, synonyms, grammar, idioms, phrases, one word substitution ये सारी questions आपके ज्यादा पूछे जाएंगे और अगर passes नहीं आया तो फिर वहाँ पे इस्थान कौन ले लेगा, fill in the blanks, आपका ले लेगा, आपका error deduction ले लेगा और आपका क्या आजाएगा, sentence rearrangement आजाएगा, ये तीन पार्ट आपके क्या आजाएंगे, grammar में भी आजाएंगे तो ये depend करता है, अब इसके लिए आपके लिए ज़्यादा important क्या है, तो language में आपको सबसे ज़्यादा क्या पढ़ना है, language में सबसे आपको vocab पढ़ना है comprehension पढ़ने वाली चीज़ नहीं कि और practice वाली चीज़ है, वो practice आपके सब कुछ करा दी जाएगी पढ़ना आपको vocab है, तो language में अगर आप ज़्यादा से ज़्यादा vocab करोगे, इसलिए आपके especially 10.30am पे special vocab की class लगाई जाती है यह सारे बच्चों के लिए, आप कहीं course यहां से जुड़ो, आप कहीं से भी जुड़ो, एक मैं आपसे बोलूँगा कि अगर साड़े 10 की class आप करते हो ना, एक भी vocab सापको गलत नहीं होगा, इस बात की guarantee मेरी है तो आपको यह साड़े 10 वाली class जरूर करनी हो, इसलिए मैंने यह class free कर दिया, youtube पे कर दिया है कि सारे बच्चे इसे देखें, वो चाहिए यहां पे जुड़ें, हमारा मकसद की वाल पैसा कमाना नहीं, हमारा मकसद है कि ज्यादा से ज्यादा बच्चों को सही दिसा में उन्हें guidance देना, और उनके पास सबसे अच्छे resources को उपलब्द करवाना, तो यह classes आपके लिए vocab के लिए बहुत बहुत बहुतरीन class है उसके बाद आपका comprehension तो करा दिया जागा, और जो grammar person है, वो भाई साब आपका क्या मिलेगा, आपके paid course में मिलेगा, उसका आपको अठ्रिक्त से नहीं मिलेगा Similarly, ऐसे हिंदी में भी आपका है, तो यह strategy आपके reasonable language वाली की strategy language की यह हो गए अब बहुत सारी बच्चे बार-बार यह सोच रहे होंगे, कि सर मुझे एक बार demo दिखा दीजे, कि notes के demo क्या है, अगर मैं course purchase करना चाहूँ, तो वो notes कैसे होंगे अब आप देखो, जैसे इसमें बाल-बिवा, प्रतिशेद, अधिनियम-2006, पहली बाब तो आप घबराईएगा नहीं, कि यह notes आपको हिंदी में मिलेंगे, notes आपको जो मिलेंगे, वो bilingual मिलेंगे, दोनों language में मिलेंगे, हिंदी और English यह है, जैसे आपको यह हिंदी में द उसे समंदित आपके प्रशन होंगे, या फिर जो आपकी topic यहां पर दिया, बाल-बिवा से जन्में बालकों का जो भरण होता है, उससे बाल-बिवा करने वाले पुरस वेसल के लिए डंड क्या है, यह सारी ही चीज़े, आपका बाल-बिवा के अनुष्ठान क्या है, बाल इसके अत्रिक्त आपको इंग्लिस में भी, इंग्लिस में ऐसे बनाया गया है, अगर आप देखो के चाहिए इंग्लिस वीडियम का बच्चा चाहिए हिंदी मीडियम का, इंग्लिस को भी इतना बहतरीन नोट्स दिया जा रहा है कि आप इसे क्योल पढ़ते जाओगे, आपकी अलग से PDF, जैसे ambiguous मतलब क्या होता है, allocate मतलब क्या होता है, इनकी आपको अलग से दिया जा रहा है, ऐसे ही आपको हिंदी का हो जाएगा, ऐसे ही आपके सारे पार्ट, अब यहाँ पे ऐसे आपकी जनल अवेनेस वाला पार्ट देखो, इसमें जनल अवेनेस के भी सा क्या हों कि एक एक चीज, अब एकस क्या होता है, है ना, उसमें exact क्या है, एक एक चीज बहुत बहुतन तरीके से, और English और Hindi, दोनों ही माध्यम से, मैं एक बार आपको English वाला भी notes दिखा दू, English medium का भी notes दिखा दू, ताकि आपको यह न लगए कि हाँ भाई के वल हिंदी म भी रहेगा, बाकी आप देखो यहां पर पॉक्सो वाला, पॉक्सो अगर यहां पर आप देखो तो पॉपिशन आप चाइल्ड मेरेज एक्ट, यहां पर एक टॉपिक लिए गया है, 2006 से जो पहली topic है, उसके बारे में exactly आपका definitions क्या है, इंदिस act क्या है, उसके बाद आप आपका custody and maintenance of children child marriage, सब कुछ आपका बहुत बहतीन तरीके से, similarly अगर आप computer के notes देखोगे, या फिर आप reasoning के notes देखोगे, ठीक है, यह देखो, और computer में इतना अच्छा आपको पूरा figure लगा के सब कुछ समझाया गया है, कि आपको laptop और computer खोलने के सकता ही नहीं पड़ेगी, आपके अब नोट्स पड़ोगे, आप सरकी class करोगे, तो सब कुछ आपको एकदम दिमाग में बैठ जाएगा, यही नहीं, अगर आप बाकी जंदल अवेनेस के notes देखोगे, तो सब कुछ आपका बहुत बहतीन तरीके से दिया जा रहे है, अब मैंने यहाँ पे आपको administrative attitude क नोट्स यहाँ पर नहीं दिखा रहे है, कारड़ी है कि उस पर team अभी work कर रही है, वो मैं पहले ही बोल चुको जो मेरे पास अभी नहीं है, वो मैं कैसे आपको दिखा दूँगा, मैं गलत चीज़े नहीं दिखाऊँगा, वो आपको बहुत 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 उमीद यह है कि इस से इस वीडियो से आपको बहुत ज़्यादा लाग हुआ होगा, और एक जो आपका परम उद्देश यह है कि सेलेक्शन लेना, देखो, कुछ चीज़े है, साड़े 600-700 पत कम नहीं होते हैं, मेल फीमेल अलग है, बहुत अच्छी जॉब प्रोफाइल है बहुत अच्छी सेलरी है, आपको खुद का अपना घर मिलेगा, वहाँ पर लहने के लिए, सारी सुभिधाई मिलेंगी, तो आपका एक डीम जॉब में से यह है, और जब डीम जॉब है, तो आपके लिए इसके सामदाम डंडभेद लगाना ही पड़ेगा, कुछ भी हो जा आप वार्डन बानने जा रहे हो, आप मैं इसका एक दो बोरा बेच दोगे, आपका पूरा पीस का पीसे निकल आएगा, आप किसी कांट्रेक्ट को उस पर कर लोगे तो हो जाएगा, कहीं इधर उधर घपला कर लोगे तो हो जाएगा, बहुत उपरी पैसा भी जो आप सु 80 से आपको जो 90 से 95 नंबल लेके चलना है, 50 से 80 परसंट लेके चलना है, और यह आप तभी कर पाओगे, जब एक बहुत ही कंसिस्टेंसी के साथ बहुत ही कड़ी मेनत कर पाओगे, तो भाई अगर आप मुझसे जोड़ते हो, तो एक बाग कहीं न कहीं, मैं आपको इस है, वो आपको टॉप क्लास की मिलने वाले हैं, और इस बात की गैरेंटी मैं आपको देता हूँ, कि जो भी कोस्टेंस होंगे, वो हमारे मेटियल से कहीं बाहर नहीं होगे, आप मुझसे बोलो सर्म मेरे सेलेक्शन की गारेंटी ले लो, मैं कहीं नहीं, सौक्ड रह क्योंकि बाई, सेलेक्शन मैं नहीं दिला रहा हूँ आपको, सेलेक्शन आप अपने बूते पे ले रहो, और मैंने कोई संस्था सेलेक्शन नहीं दिलाती है, मैं आपको सबसे अच्छा मार्दसन दूँगा, मैं आपको सबसे अच्छा रिसोर्स दूँगा, मैं आपको सही है कि आपकर गलत है और उस रास्ते को follow कर लिए तो आपके selection की guarantee आप खुद लेख लोगे और अगर आप यह नहीं कर पाओगे आपके भटकाओ में रहोगे नहीं ऐसा नहीं वैसा चार जगाँ यह करोगे तो sad book मैंने कोई भी guarantee नहीं ने पाएगा उन बच्चों के लिए जो कोसे से जोड़ते हैं जो कोसे नहीं जोड़ते हैं उनके अवादगे प्रॉमिस की बात ही नहीं रहती है वर जो बच्चे जोड़ते हैं उनसे मैं promise हमेशा मांगता हूं यह पहला और अंतीम ही रहता है मेरा promise और इसी promise के आधार पर सारी classes और सारे content सारे resources मैं आपको available करवाता हूँ तो एक बार promise करिए आपको खुद से भी करना पड़ेगा कि नहीं मैं दंदात मेनत करूंगा मैं consistency लेके आऊंगा मैं जो सर बताएंगे follow करूंगा जो material देंगे उसे पढ़ूंगा मैं multiple time पढ़ूंगा अच्छा सर रिवाइस करूंगा टेस्ट दूँगा और इतना कर लेंगे तो आपका selection मैं दिलाऊंगा इस बात की guarantee है कोस लेने के लिए मैं आपको इतना बता दूँ हाला कि मेरा यह focus कभी नहीं होता बट बहुत सारे बच्चे क्योंकि confused रहते हैं call करके परिशान करते रहते हैं आप हमारा गूगल प्ले स्टोल पर जाओगे परिक्षा प्लस एप का लोगो आप देखोगे तो यह बहुत बह कहां पर आपको जाना है live.parixat.org live.parixat परिक्षा के spelling एक बार आप देख लो परिक्षा-plus.org इसको आप अपने Chrome में खोल लोगे तो ये website आएगा और आप बाहर ही सब कुछ देख सकते हो जैसे EMRS Warden का course है यहाँ पे तो EMRS Warden के आपके सारी details यहाँ पे जो लगी होई है अब जो EMRS क्लिफ वेकें computer model हो गया यहाँ पे यह सारी video देख सकते हो जो PDF लगी है इन्हें आप देख सकते हो सब कुछ यहाँ पे आप demo में भी free देख सकते हो जो भी आपके भी free content दिये गए हैं बाकि जो paid होंगे वो तो आपको क्या होंगे वो आपको course purchase करने पे ही देखने को मिलेगा इसके अत्रिक्त भी EMRS के बहुत सारे courses इसके अत्रिक्त EMRS के जितने भी JSA का है या फिर आपका lab attendant का है सारे ही batch आपके चलाए जा रहे हैं यहाँ पे आप देख सकते हो lab attendant हो गया JSA हो गया EMRS के TGT English TGT Hindi TGT मैच चलाए जा रहे है TGT वालों के लिए पार्ट 1, 2 और 3 और 4 जो आपका है वो आपका अलग से कर दिया गया है ताकि जो बच्चे subject के अलवा इन पार्ट को पढ़ना चाहें वो भी कर सकते हैं इसके अत्रिक भी बहुत सारे courses से जब आप जाओगे तो आपे देख सकते हो जो भी आपको समझ में वो course आप ले सकते हो हाँ एक बात बच्चा वारवा बोलता रहता है सर जिसको तीनों तैयारी करना हो उसके लिए course क्या अलग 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 लेना पढ़ेगा बच्चों देखो course हमने बहुत ही minimum fees भी रखा है 699 पर अगर 3 का करेंगे तो सात्रीक 2100 रुपे तो उस बच्चे को 2100 ना देके अभी आपका course आजाएगा और वो जो combo बैच होगा वो आपका इतना मैं कर सकता हूं कि 2100 ना करके only 1600 1600 टोटल आपको पढ़े ताकि आपका अब इसमें हमने कोई तीसरे बैच का फीसी नहीं लिया जो दो बच्चा तैयारी कर रहा है वो तीसरे का भी तैयारी निशुल्क में ही कर ले ताकि 700 1400 वैसे हो गए और 200 रुपे हमारी जिट हैंडलिंग चार्ज चली जाती है जो हमें सरकार को GST OST भढ़ना पड़ता है उससे कहीं ज्यादा लॉस है इस कारण से मैं तीसरे कोर्स की जो बच्चा दो लेगा वो तीसरी बित्यारी कर ले उससे मैं कोई शुल्क नहीं ले रहा हूँ इतना मैं आपको मदद कर दे रहा हूँ यह कॉंबो इसमें आपका JS से भी है इसमें आपका JS से भी है इसमें आपका Lab Attendant भी है इसमें आपका Warden भी है यह तीनों ही कोर्स आपको इसमें दे दिये गए हैं मातर सोला सो रुपए में तीन कोर्स आप सोला सो मिली सकते हो यह आपके लिए मैं कल दे रहो, बाकी इसके अत्रिक तो कोई क्वेरी है, तो आप नीचे comment box में हमें कल सकते हो, या हमारा number 9453406007 और 9129697080, 7080, इस पे आप कल सकते हो, इस पे आप call कल सकते हो, 7080, इस पे आप call कल सकते हो, तो यह number कल सकते हो, या फिर comment box में कल सकते हो, आप और दो.